जंग जीतने के लिए अब दोनों ही तरफ से बड़े बड़े दावे लेकिन इस बीच रूस यूक्रेन जंग अब बहुत ही भयानक दोर में पहुँच चुकी है हालात तो ये हो चुके है कि यूक्रेन 14 महीने के बाद भी रूस को हारा नहीं पाया है और ऐसे हालात में अमेरिका और नेटो ने अब पोलेंड की तरफ से रूस के खलाफ मोचा खुल दिया है और इधर पुतिन ने साफ कहा है कि अब यॉर्प से लेकर अमेरिका तक भयानक जंग होकर रहेगी क्या पोलेंड की जबीन से नेटो के सब ही के इस देश रूस के खिलाफ काउंटर अटाक शुरू कर चुके है रूस की खुप्या एजिंसिया क्यों दाबा कर रही कि अमेरिका ने पोलेंड में गुप तरीके से अपनी पॉच और खातक हदियार पहुंचा दिये हैं क्या अब अमेरिका रूस पर सीधा हमला करने जा रहा है पिछले 24 गंटे से राश्पती जेलिंस की ये दबाव क्यों बना रहे हैं कि अगर एक हपते के अंदर रूस को पूर्वी उक्रेम से नहीं खदेडा गया तो फिर रूस को नेटो के 31 देश मिलकर भी हरा नहीं पाएंगे क्या पुतिन के सबसे घातक हदिया पूर्वी उक्रेम में पहुँच चुके हैं खोपिया एजेंसियों से जो खबर मिल रही है वो हैरान करने वाली है दावा किया जा रहा है कि पॉलिंड की जमीन से रूस के खिलाब जंग शुरू हो चुकी है यहां तक कि अमेरिका के टॉप ती जार्नल इस वक्त पॉलिंड में मौझूद है जो रूस और पॉलिंड सीमा पर अमेरिका की सैनिकों को खास मोच्चों से हमला करने के लिए तैयार कर चुके है जानकारों के मुदाबिक अमेरिका और नीटों के सामने अब करू या मरू वाले स्थिती आ चुकी है पहले आप ये देख लीजिए कि पॉलिंड की जमीन से रूस पर हमला करने के लिए अमेरिका के कितने सैनिक और हथियार पहुंच चुके है फिर हम आपको बताएंगे कि पॉतिन से युक्रेंग अमेरिका और नीटों इतना ज्यादा क्यों घबराए हुए है कि उन्हें रूस पर हमला करने के लिए पॉलिंड में नीटों और अमेरिकी पॉजूं को भीजना पड़ा है जरा देखिया दागों के मताबिक अब युक्रेंग जंग पॉलिंड की जमीन से शुरू हुचकी नेटों के एक तीस देशों के हजारों हथियार और सैनिक पॉलिंड पहुंच चुके है पॉलिंड के तीन लाग सैनिक रूस से लगती सरहत पर मोर्चा खोल चुके हैं जब कि अमेरिका की पहली बटालियन, आठी इंफेंट्री रेजिमिन, तीसरी आमर्ड ब्रिगेड कॉंबिट टीम और चौत्री इंफेंट्री डिवीजिन के सैनिक पॉलिंड में रूस के खिलाफ मोर्चा खोल चुके हैं पॉलिंड इस वक्ति युक्रेन को बचाने का कमांड सिंटर बन चुका है असल में युक्रेन में हर तरफ पुतिन के जासूस, पलपल की जानकारी रूस तक पहुँचा रहे हैं जिसकी वज़ा से पुतिन अपने जर्णलों से ऐसे हमले युक्रेन पर करवा रहे हैं नीटो के एक्टीज देशों के सैंक्ड़ों सैनिक उक्रेम में मौजूद लेकिन उसके पाद भी रूस को हरा नहीं पा रहे हुआ और अमरिका की अगवाई में नेटो देश शुरू से ही उक्यां की मदद बसके हैं कर रहे हैं जिसने रूस को भी परिशान किया है लेकिन अब खबर ये है कि नेटो देशों ने पुतिन को हराने के लिए पूरी और बड़ी प्लानिंग बना ली है लेकिन सही वक्त का अब इंतजार किया जा रहा है और इसी बीच यूक्रेण अकेले पुतिन के गुस्से का सामना भी कर रहा है और इस गुस्से के दोरान 14 महिने में बड़ा नुखसान यूक्रेण अकेले जिल रहा है अब सवाल उठता है कि जब रूस पूर्वी यूक्रेण को कबरिस्तान बना रहा है तो फिर अमेरिका, जर्मनी, ट्रांस, पिंडलेंड और ब्रिटेन समेंट नेटो के 31 देश यूक्रेण की मौत का तमाशा क्यों देख रहे हैं कुछ खुफिया रिपूर्ट्स के मताबिक, रूस के खिलाब नेटो और परश्चमी देश बहुत बड़ा वार्ट प्लान चला रहे हैं नेटो को लगता है कि अगर रूस की 5 लाक सेना यूक्रेण की बहुत बड़े इलाके पर कबजा करेगा तो रूस को कबजे वाले इलाकों को ज्यादा हथियारों को सभी मोर्चों पर तैनाप करना होगा और जैसे ही रूस ऐसा करेगा, रूस सभी मोर्चों से यूक्रेण पर लगातार खातक हमले नहीं कर पाएगा इस बीच नेटो अपने धादक हत्यारों को युक्रेन पहुचा देगा और रूस पर चुन चुन कर हमला करेगा ताकि बहुत बड़े इलाके में पहले रूसी फॉच को बचने का मौका ना मिले अमेरिका के पैंटागॉन में लीख हुए दस्तावेजों से पता चला है कि नेटो युक्रेन में रूस के खिलाफ आपरेशन शुरू कर चुका है जरा देखिए अमेरिका की लीख रिपोर्ट में क्या दावा किया गया है अमेरिका के पेंटागान में लीग होई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि युकरेंड रूस के खिलाफ जंग करने के लिए नेटो देशों का बहुत बड़ा आपरेशन चल रहा है 23 मार्च 2023 की इस रिपोर्ट में अमेरिकी रिपोर्ट में दावा किया गया है कि युक्रेन से रूस के खिलाफ पांच नेटो देश जंग में गूद पड़े हैं अमेरिका की लीड डॉक्यमेंट के मताबिक रूस के खिलाफ अमेरिका रिटन फ्रांस लाट्पिया और दान नेधर लेंड्स ने हमले शुरू कर दिये हैं दामों के मताबिक नेटो के पांच देश रूस के खिलाफ युक्रेन और पॉलिन की जमीं से रूस पर हमले कर रहे हैं। रूस के खिलाफ नेटो और पश्चमी देश अभी छिपकर बार कर रहे हैं। लेकिन रूस शुरू से ही कह रहा है कि युक्रेम के कंधे पर बंदू रखकर अमेरिका, ब्रिटन और जर्मिनी समें नेटो के एकतीज देश युद्ध करवा रहे हैं पुतिन के बेहत करीबी और रूस की सुरक्षा परिशद के उप प्रमुक दिमित्री मेद्वेदेद में साब कहा है कि युक्रेम के बाहाने नेटो रूस पर बड़े हमने की तयारी कर रहा है प्रिटन की स्पेशल पोर्स के कमांडर और कमांडू रूस के खिलाब जंग कर रहे हैं पेंटागॉन में लीग हुई रिपोर्ट के मताबिक ब्रिटन की स्पेशल पोर्स के 50 कमांडो और अफसर रूस के खिलाब जंग कर रहे हैं जबकि नेटो देश लापिया की स्पेशल पोर्स के 17 कमांडो रूस के खिलाब युत कर रहे हैं वहीं फ्रांस की स्पेशल फूर्स के 15 कमांडों यूकरेन की तरफ से जंग कर रहे हैं अमेरिका ने रूस से लड़ने के लिए अपनी स्पेशल फूर्स के सबसे माहिर 14 कमांडों को रूस भीजा हुआ है जब कि दो नेधरलेंड्स की तरफ से स्पेशल पूर्स का बेहद माहर और हतरनाक एक कमांडर रूस के खिलाफ जंग में उतर चुका है जब कि रूस का दावा है कि उसके खिलाफ नेटो और पश्वी देशों के 500 अफसर युक्रेन में जंग कर रहे हैं अमेरिका के दीद जॉक्यमेंट में ये नहीं बताया गया कि नेटो के स्पेशल पूर्स रूस के खिलाफ के नमर्चों पर जंग कर रही है का अब यस्निला जड़ाची कातरे अना प्रिसलेदूएट व रामकह स्पेशालने वायनने अपिराची असादिए इस वाचिन कहता व्रिसले हो शेता में जलामके और रही हो назвlikे अ कर देशएट व़स्ने है वायने का दे अजा रिए्स घिरीती कोडेए इस रहे है पर शीधे छोमें पowo darüber बेसाश Ne झाल